अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ goli kabab की recipe. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार kabab बन के तैयार होते हैं। साथ ही बनाएंगे टिकिया का इस बहुत ही ये फेमस डिश है kabab टिकियों की recipe. तो आप एंड तक ज़रूर वॉच करिए। साथ ही एक चटपटी सी चटनी बनाएंगे जो इस kabab के टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगी। तो सबसे पहले goli kabab बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है कीमा और ये कीमा 500 ग्राम है। कीमे को आप अच्छे से धो लें, बिल्कुल बारीक पिसा हुआ कीमा होना चाहिए और कीमे में पानी नहीं होना चाहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग या फिर हाफ़ टी स्पून नमक और उसके साथ ही मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज ली थी जिनको बिल्कुल बारीक आपको चॉपर से काटना है और इनको हम इसमें कीमे के साथ ऐड कर देंगे। अब इसके साथ ही kabab को बहुत ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए मैंने ली है आठ से दस हरी मिर्ची और हरी मिर्ची को बिल्कुल बारीक पीस लेना है, उनको हम ऐड कर देंगे। और इसके साथ ही हम यहाँ पर लेंगे दो से ढाई टीस्पून जिंजर एंड गार्लिक का पेस्ट। साथ ही हमें डालना है हाफ़ टी स्पून घर का पिसा हुआ गरम मसाला। इसके साथ ही डालेंगे सिर्फ क्वार्टर टी स्पून बेकिंग सोडा या फिर आपके पास मीठा सोडा वो भी डाल सकते हैं। मीठा सोडा या फिर बेकिंग सोडा मीट को टेंडर करने के लिए यानी कि मीट को सॉफ्ट करने के लिए डाला जाता है, तो क्वार्टर टी स्पून से ज़्यादा नहीं डालना है। यहाँ पर हमने कुछ स्पेशल से मसाले लिए हैं जो हमारे goli kabab को एकदम टेस्टी बनाएंगे। तो दो टीस्पून आप भर भर के लें, दो से ढाई टीस्पून भी कर सकती हैं खड़ा धनिया, इसको आप हल्का सा दरदरा कर लें। इसके साथ ही लेंगे एक टीस्पून आमचूर का पाउडर, एक टीस्पून लेना है काली मिर्च का पाउडर यानी कि दरदरा पिसा हुआ, और एक टीस्पून लेंगे भुना और पिसा हुआ ज़ीरा पाउडर। इसके साथ ही डाल देंगे एक टीस्पून चाट मसाला और इसके साथ ही डालना है एक टीस्पून दरदरी लाल खड़ी मिर्ची। तो इतने मसाले आपको ये कीमे के साथ ऐड कर देना है। और ये जो मसाले की क्वांटिटी है आप थोड़ी ज़्यादा ही डालें, कम में स्वाद नहीं आएगा, थोड़ा ज़्यादा डालेंगे तो बहुत ही चटपटे बन के तैयार होंगे। और इसके साथ ही हमें डालना है हाफ़ टी स्पून हल्दी। अब इन सारे ही मसालों को डालने के बाद हम हाथों से अच्छे से कम से कम दो मिनट तक कीमे को इस तरह से मलेंगे। इससे क्या होगा, जितने भी हमने मसाले डाले हैं वो कीमे में काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। देखिए, अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो इसकी जगह अगर आपके पास कचरी का पाउडर है तो आप हाफ़ टी स्पून कचरी का पाउडर कीमे में ऐड कर सकती हैं, जिससे हमारे जो kabab है एकदम सॉफ्ट बनके तैयार होंगे। अगर आप कीमे में सिर्फ 50 ग्राम के बराबर फ़ैट यानी कि चर्बी भी अगर कुटवा लेंगी तो आपकी जो kabab हैं काफ़ी सॉफ्ट बनेंगे। तो यहाँ पर जो कीमा है काफ़ी अच्छे से हमने दो मिनट तक मल लिया और हमारा जो कीमा एकदम रेडी हो चुका है। तो इस कीमे को हम मैरिनेट होने के लिए रख देंगे फ्रिज में कम से कम दो घंटे के लिए। तो आप इसको कवर करें इस तरह से और फ्रिज में दो घंटे के लिए रख दें।
तो चलिए अब हम बना लेते हैं एकदम चटपटी सी चटनी जो हमारे goli kabab के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देगी। तो मैंने ले लिया है यहाँ पर 10 से 12 सूखी लाल खड़ी मिर्ची। आप मिर्ची अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकती हैं, लेकिन ये चटनी चटपटी ही अच्छी लगती है। और इसके साथ ही हम यहाँ पर डाल देंगे 8 से 10 कलियाँ लहसुन की। तो आप लहसुन थोड़ा ज़्यादा ऐड करें, बहुत मज़े का लगता है इस चटनी में। और इसके साथ ही हम यहाँ पर डाल देंगे टमाटर। देखिए एक बड़ा टमाटर था, सिर्फ मैंने आधा लिया है। अगर आपके पास छोटा सा टमाटर है तो आप पूरा डाल दें, लेकिन बड़ा टमाटर है तो उसको इस तरह से आधा ही डालें, टमाटर बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और इसके साथ ही डाल देंगे हाफ़ टी स्पून या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और उसके साथ ही क्वार्टर टी स्पून हम काला नमक ज़रूर डालेंगे, इससे चटनी का जो टेस्ट है वो काफ़ी बढ़ जाएगा। और इसके साथ ही डाल देंगे हाफ़ टी स्पून खड़ा जीरा। अब एक मीडियम साइज़ का नींबू भी हमें डाल देना है, लेकिन उससे पहले आप इसके जो बीज हैं उनको रिमूव कर लें। तो नींबू का रस मैंने निकाल लिया है, तो इस रस को भी हम डाल देंगे। बहुत ज़्यादा नींबू का रस नहीं लेना है, बड़ा नींबू तो आधा लें, नहीं तो छोटा नींबू तो आप एक डाल सकती हैं। और यहाँ पर एकदम बारीक करके इस चटनी को हमें थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेना है। तो ये हमारी एकदम चटपटी तीखी लाल चटनी बनकर तैयार है, जो goli kabab के टेस्ट को एकदम बढ़ा देगी। बस आप इस रेसिपी को बकरीद पर ज़रूर ट्राई करिए। तो चलिए चटनी को हम रखते हैं एक साइड और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। देखिए हमने kabab का कीमा लगा दिया, चटनी भी बना ली है। चलिए अब हम बनाते हैं टिक्कियाँ। तो आप देख लें, टिक्कियाँ बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए आटा, गेहूँ का नॉर्मल आटा है जो कि हमारे घरों में जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा किलो के करीब आटा ले लिया। इसके साथ ही हम आधा चम्मच इसमें डाल देंगे नमक। और इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हमें डालना है इसमें बेकिंग सोडा। आपके पास बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा है, मीठा सोडा जो भी है वो आप इसमें डाल सकती है, क्योंकि इस आटे को हमें खमीर उठाना है। तो सारी चीज़ों को हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी डालकर एक हमें सेमी सॉफ्ट सा डो तैयार करना है। तो अगर देखिए ये आटा बहुत ज़्यादा हार्ड आपको नहीं गूंदना है, एकदम बिल्कुल सॉफ्ट सा डो हम यहाँ पर तैयार कर लेंगे। तो आप सॉफ्ट सा डो लगाइए, बहुत ज़्यादा आटा हमें हार्ड करके नहीं गूंदना है। तो इस तरह से आप देख सकती हैं जो डो है एकदम आपका सॉफ्ट होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर आटा लगा लिया है। तो इस आटे को अब हमें रखना है एक एयर टाइट जार में। अगर आपके पास एयर टाइट जार नहीं है तो इसकी जगह आप किसी भी ऐसे बर्तन में रखिए जिसको आप अच्छे से कवर कर लें, क्योंकि इस आटे का हमें खमीर उठाना है और जिसके लिए लगेंगे कम से कम चार से पाँच घंटे। और मेरे पास तो इतना टाइम भी नहीं है, तो मुझे सिर्फ दो घंटे मिलने वाले हैं। देखिए कितना खमीर उठता है आटे में। आपके पास टाइम है तो आप इसको चार से पाँच घंटे के लिए रखते हैं ताकि हमारा जो आटा है वो अच्छे से खमीरा हो सके। कीमे को मैरिनेट होते हुए फ्रेंड्स दो घंटे हो चुके हैं। तो बस इसमें हमें अब ऐड करना है हरा धनिया। तो ढेर सारा आप इसमें हरा धनिया डालें, क्योंकि धनिया का फ्लेवर kabab वगैरह में बहुत अच्छे से निकल के आता है। और हरा धनिया डालने के बाद इसमें हम डालेंगे आधा कप के बराबर बेसन। काफ़ी मॉइस्चर कीमे में ऑलरेडी होता है और प्याज वगैरह डालना है तो उसी मॉइस्चर को हमें ख़त्म करना है। और ये देखिए एक बहुत ही स्पेशल चीज़ हम इसमें अब ऐड करेंगे आटा। तो आटा मैंने एक कप के बराबर ले लिया है, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है।
तो फ्रेंड्स, ये यूपी की एक बहुत ही फेमस डिश है kabab tikiya. मतलब हर ओकेजन पर ये ज़रूर यूपी में हमने खाई है और मिलती है, बहुत टेस्टी लगती है। तो आटा आप इतना डालें कि आपका जो कीमे का मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और बहुत ज़्यादा आटा आपको नहीं डालना है कि आपका जो कीमा है वो हार्ड हो जाए। अगर बहुत ज़्यादा आप आटा डाल देंगी तो कीमा जो है इतना हार्ड हो जाएगा कि आपकी जो goli kabab है वो हार्ड बनेंगे। तो सिर्फ आपको इतना आटा डालना है कि जो कीमे में मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाए। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ एक कप गेहूँ का आटा लिया है, आधा किलो कीमे में, और आधा कप मैंने लिया है बेसन। तो बस आप देख सकती हैं कि जो सारा कीमा है एकदम सिमट कर आ गया है, बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं करना है कीमे का। तो चलिए अब हम goli kabab बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर जो तेल है वो ऑलरेडी गर्म करके रखा हुआ है और जो kabab है आपको बिल्कुल छोटे-छोटे से बनाना है, जिस तरह से आप देख सकती हैं। बहुत ही ज़्यादा बड़े kabab नहीं बनाना है। अगर आपको kabab बनाने में थोड़ी बहुत भी परेशानी आए तो आप हाथों में थोड़ा सा पानी लगाएं। इस तरह से आप देख सकती हैं बिल्कुल छोटे-छोटे गोल गोल से पोर्शन हमें बनाकर तेल में फटाफट डालना है। और देखिए तेल का जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए, मीडियम हाई पर आप डालिए। और जब आपके जो kabab हैं एक बार अच्छे से ऊपर से थोड़े से सिक जाएं तो गैस की फ्लेम आपको स्लो करना है। कम से कम इन kabab को आपको पंद्रह मिनट तक अच्छे से फ्राई करना है ताकि ये ऊपर से एकदम क्रिस्प हो जाए और अंदर से एकदम सॉफ्ट रहें। तो आप देख सकती हैं हमारे kabab यहाँ पर रेडी होने वाले हैं। तो जब तक फ्रेंड्स kabab हमारे स्लो फ्लेम पर अच्छे से फ्राई हो रहे हैं, हम चलते हैं टिक्कियों को बना लेते हैं। आटे को रखे हुए दो घंटे हो चुके हैं और बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन हल्का हल्का सा आटे में खमीरा उठ चुका है। तो आपके पास टाइम है तो ज़्यादा देर के लिए रखें। तो टिक्कियाँ बनाने के लिए आपको इस तरह से एक पॉलीथीन चाहिए, जैसे कि आप देख सकती हैं। और ये टिक्कियाँ जो है वो इस तरह से पॉलीथीन में ही बनेंगी। तो आपको इस तरह से थोड़ा सा पानी हाथों में लगाना है, आप चाहें तो तेल भी लगा सकती हैं। और टिक्कियाँ बनाने के लिए आटे का बिल्कुल छोटा-छोटा सा पोर्शन आपको इस तरह से लेना है। और और आप पॉलीथीन पे भी आपको थोड़ा सा ऑयल या फिर पानी लगा लेना है। और उसके बाद इस तरह से पेड़े को हम रखेंगे और थोड़ा सा ऑयल या पानी हम लगा लेंगे। ये जो ऑयल या पानी इसको लगाना बहुत ज़रूरी है। इस तरह से फ्लैट करेंगे और देखिए हाथों से इस तरह से दबाकर इस टिकिया को हम बड़ा करेंगे। इस टिकिया का जो साइज़ है वो बहुत बड़ा नहीं होता है, बिल्कुल छोटी-छोटी आपको टिकिया तैयार करना है। अगर आप चाहें तो किसी चम्मच से इस तरह से भी फैला सकती है। बड़ी फटाफट से ये टिकिया हमारी बनकर रेडी हो जाती है। इसी प्रोसेस के साथ आपको सारी टिक्कियाँ बनाना है। तो चलिए इस तरफ देख लेते हैं हमारे जो kabab हैं इनको सेकते हुए कम से कम बारह से पंद्रह मिनट हो चुके हैं और काफ़ी अच्छे से हमारे जो kabab हैं अंदर बाहर से सिक चुके हैं। इनमें बहुत ही प्यारा गोल्डन कलर आ चुका है। तो बढ़िया से हमारे चटपटे टेस्टी से goli kabab रेडी है। इनको हम निकाल लेते हैं प्लेट पर।
इन goli kabab को बनाना बहुत ही आसान है और ये इतने मज़ेदार बन के तैयार होते हैं। एक बार इनको आप ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी आपको अगर पसंद आ रही है, चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी नहीं जाइए और फटाफट से एक प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए। देखिए kabab रेडी हो चुके हैं और जो हमने टिक्किया बनाकर रखी थी उसको आपको बनाना है और डायरेक्ट ऑयल में डालना है। और ये देखिए यहाँ पर हमारी एकदम फूली फूली सी टिक्किया बनकर रेडी हैं। तो फ्रेंड्स ये जो कॉम्बिनेशन है goli kabab और टिकिया का, ये इतना मज़ेदार है, इसको आप ज़रूर ट्राई करिए। और ये देखिए हमारा goli kabab और यहाँ पर टिकिया और चटपटी चटनी बनकर एकदम रेडी है। तो मैं दिखाती हूँ, एकदम अंदर से सॉफ्ट मॉइस्ट हमारे kabab और ऊपर से एकदम क्रिस्पी, बहुत ही फ्लेवर्ड और मज़ेदार। और ये जो टिकिया है इनका जो ख़मीरा होता है वो मतलब जो हम ख़मीर आटा उठाते हैं तो इससे इतनी सॉफ्ट और जालीदार बनती हैं, खाने में मज़ा आ जाता है। दिखाती हूँ फ्रेंड्स आपको ये टिक्कियाँ हमारी खमीरे आटे से बनाई जाती है, एकदम फूली फूली और अंदर से सॉफ्ट बनती है। तो बस आप लीजिए goli kabab और टिकिया और उसके साथ लाल चटनी में इनको डिप करिए और बस खा लीजिए। इतनी मज़ेदार ये रेसिपी मैंने अपनी हस्बैंड की डिमांड पर बनाई है क्योंकि हमारे यूपी में ये बहुत मिलती है, एकदम टेस्टी होती है। तो ज़रूर इस बकरीद आप kabab और टिकिया को लाल चटनी के साथ बनाएं और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें। तो मिलती हूँ इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय।